दोस्तों, अगर आपके facebook पेज पे इस तरह का प्रॉब्लम आया है, ad revenue on this video is being claimed या your monetized video is sharing ad revenue, और इस तरह का प्रॉब्लम अक्सर सारे वीडियोस पे नहीं आता है, कुछ गिने चुने वीडियोस होते हैं जिन पे ये वाला प्रॉब्लम आता है और उसके बाद उन वीडियोस पे आपकी मोनेटाइजेशन को बंद किया जाता है, जो कोई भी क्रिएटर नहीं चाहेगा। अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आज की इस वीडियो में मैं इसका रीजन बताऊंगा ये प्रॉब्लम क्यों आता है और उसके बाद इसका क्या सोल्यूशन है, कैसे आपको इसको ठीक कर सकते हैं, वो इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को नीचे कर दीजिए लाइक, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें। डियर व्यूअर्स, अगर आपके facebook पेज पे किसी वीडियो पे इस तरह का मैसेज आया है you are sharing ad revenue या ad revenue on this video is being claimed, उसके बाद आपको डिस्प्ले हो रहा है monetization paused, you are no longer earning on this content. तो पहली बात आपको समझनी होगी ये प्रॉब्लम किस वजह से आपके पेज पे आता है। इसके मेनली दो रीजंस रहते हैं। जिस वीडियो पे आपको ये प्रॉब्लम आता है उसमें आपने दो तरह की प्रॉब्लम्स की होती है। या तो आपने कोई भी ऐसा म्यूजिक उसमें यूज किया है जो किसी का लाइसेंस्ड म्यूजिक है, उसकी परमिशन के बिना आप उसको यूज नहीं कर सकते, आपने ऐसे ही उसको यूज किया है तो ये प्रॉब्लम उस वजह से आ सकता है। और दूसरा रीजन इसका ये रहता है, अगर आप कोई वीडियो क्रिएट करते हैं उस वीडियो को और बेहतर बनाने के लिए, अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप किसी पेज से पांच या दस सेकंड का वीडियो लाते हो और अपने वीडियो के साथ ऐड करते हो, लेकिन जिस पेज से आप वो दस सेकंड की वीडियो क्लिप लाते हैं या पांच सेकंड की वीडियो क्लिप लाते हैं उस पर राइट्स मैनेजर उस पर एनेबल है, राइट्स मैनेजर वाला टूल उस पेज को मिला है, तो उस वजह से भी आपको ये प्रॉब्लम आ सकता है। आप देखते हैं इस प्रॉब्लम का हल क्या है, कैसे आप इसको ठीक कर सकते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन किया है और यहाँ एक पेज को मैंने ओपन किया है जो कि मेरा पेज है। आपको यहाँ अपने facebook पेज में जाना होगा जिस पे आपको ये प्रॉब्लम आया है। ऊपर यहाँ थ्री लाइन्स पे आप टैप करेंगे, उसके बाद यहाँ प्रोफेशनल डैशबोर्ड का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ आपको कई सारे ऑप्शंस मिलेंगे। ऊपर होम, इनसाइट्स, क्रिएशन, ग्रोथ और मोनेटाइजेशन का भी एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ आप देख सकते हैं मोनेटाइजेशन इंपैक्टेड दिखा रहा है। जब मैं यहाँ पे व्यू पे क्लिक करता हूँ और यहाँ आप देख सकते हैं कौन सा प्रॉब्लम मेरे पेज पे अभी दिखा रहा है, रिसेंट वायलेशन क्या आई है, अनओरिजिनल कंटेंट। उसके बाद आप नीचे जा सकते हैं और किस वीडियो की वजह से ये प्रॉब्लम इस पेज पे आई है वो नीचे यहाँ पे मुझे शो हो रहा है। और यहाँ नीचे आप देख सकते हैं कंटेंट वायलेशंस में मुझे दिखा रहा है किस वीडियो पे प्रॉब्लम आई है। और यहाँ अगर हम सी ऑल पे क्लिक करेंगे और यहाँ इश्यू का एक ऑप्शन मुझे मिल रहा है, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ आप देख सकते हैं monetization paused, you are no longer earning on this content. नीचे दिखा रहा है copyright ad revenue on this video is being claimed. Ad revenue on this video is being claimed का मतलब क्या होता है, जो रेवेन्यू आप इस वीडियो से कमाओगे, जो पैसा आपको इस वीडियो से अर्न होगा, उसका शेयर आपको किसी और को भी देना होगा। और यहाँ ad revenue on this video is being claimed पे जब हम क्लिक करते हैं नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ क्लियर आप पढ़ सकते हैं ये क्लेम, इसीलिए हमारे वीडियो पे आए है। It might content someone else's content, जो किसी और का कंटेंट है वो हमने इस वीडियो में यूज किया है। अब इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, उसके लिए नीचे सी नेक्स्ट स्टेप्स का एक ऑप्शन मिल रहा है, लेकिन अगर आप इसके बारे में पूरी तरह से पढ़ना चाहोगे तो यहाँ लर्न मोर का एक ऑप्शन है, इस पे आप क्लिक करेंगे और इस पर यहाँ पे आपको एक पूरा आर्टिकल मिलेगा और ये सारा आर्टिकल आप पढ़ सकते हो और आप ये समझ सकते हैं ad revenue on this video is being claimed, इसका पूरा मतलब क्या होता है, क्यों ये प्रॉब्लम आती है। फिलहाल हमें इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालना है तो सी नेक्स्ट स्टेप्स पे हम क्लिक करेंगे। आफ्टर दैट यहाँ सी डिटेल्स का एक ऑप्शन हमें मिलेगा, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। मुझे कंटिन्यू का एक ऑप्शन मिल रहा है, इस पे क्लिक करेंगे। आफ्टर दैट फिर से कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे। फिर से कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे। और यहाँ हमें तीन ऑप्शन दिए जा रहे हैं, या हम इस डिसीजन को एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद जो भी जिसने भी एक क्लेम हमारे वीडियो पे डाला है, जो भी वो एक्शन इस वीडियो पे करेंगे हमारे खिलाफ, वो हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। या अगर आपको लग रहा है ये क्लेम सही नहीं है तो यहाँ सबमिट डिस्प्यूट का एक ऑप्शन आपको मिल रहा है। उसके बाद तीसरा ऑप्शन है remove the video from your post, आप इस वीडियो को डिलीट ही कर सकते हैं। लेकिन तीसरा वाला ऑप्शन आप तब यूज करोगे, अपने वीडियो को, अपने पोस्ट को तब आप डिलीट करोगे अगर आपने किसी का म्यूजिक यूज किया है जिसपे उसके हक है, जिसके जिस पर उसके राइट्स है, तो उस सूरत में आप इस वीडियो को डिलीट करेंगे। या अगर आपने किसी की वीडियो क्लिप यूज की है उनके परमिशन के बगैर, तब भी आपको वीडियो को डिलीट करना पड़ेगा, जाके आपके पेज से ये प्रॉब्लम हट जाएगा। या आप पहला ऑप्शन भी चुन सकते हैं एक्सेप्ट चेंज, लेकिन इसमें आपको खतरा रहेगा। अगर आपने किसी का म्यूजिक यूज किया है या अगर आपने किसी की वीडियो क्लिप यूज की है, अब उनका डिसीजन आप एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पे पहले आपको revenue share देना पड़ेगा। हो सकता है इस वीडियो से अगर आपके पेज पर 50 डॉलर अर्निंग हो रही है, वो आपको 25 डॉलर मांग सकते, 10 डॉलर मांग सकते, इससे एक शेयर मांगेंगे। लेकिन इन फ्यूचर अगर उनको लगा आपके इस वीडियो से उनके रीच पे कोई प्रॉब्लम पड़ रहा है तो आपको वो स्ट्राइक भी दे सकते हैं। इस सूरत में आपको एक्सेप्ट चेंजेस का ऑप्शन यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं करना पड़ेगा, तो यहाँ आप डायरेक्टली अपने वीडियो को रिमूव करें। लेकिन मेरा जो केस है, मुझे लगता है ये फॉल्स क्लेम है, ये पूरा वीडियो मेरा है, मैंने खुद बनाया है, मैंने किसी का भी कंटेंट यूज नहीं किया है, तो मैं यहाँ पे दूसरे ऑप्शन के साथ जाऊंगा, सबमिट डिस्प्यूट वाला ऑप्शन, और उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। सबमिट डिस्प्यूट पे क्लिक करने के बाद मुझे यहाँ पे एक फॉर्म सबमिट करना होगा। ओपन फॉर्म जब हम करेंगे तो यहाँ पे हमें बताया जाएगा अगर आप ये डिस्प्यूट सबमिट कर रहे हैं तो इसमें से आपको एक ऑप्शन चूज करना होगा, रीजन फॉर डिस्प्यूट, क्यों आप डिस्प्यूट सबमिट कर रहे हैं। तो यहाँ मुझे अपना रीजन चूज करना होगा। ओरिजिनल कंटेंट, अगर मेरा ओरिजिनल कंटेंट है तो ये वाला ऑप्शन मैं लूंगा। लाइसेंस्ड कंटेंट, अगर मैंने दूसरे का कंटेंट यूज किया लेकिन उनसे परमिशन लिया है तो दूसरा वाला ऑप्शन मुझे लेना है। पब्लिक डोमेन, या कोई ऐसा कंटेंट होता है जो पब्लिक डोमेन में होता है जो कोई भी यूज कर सकता है, अगर ऐसा है तो तीसरा ऑप्शन। या अगर कुछ भी और फेयर यूज या otherwise allowed to use this content, कोई और ऑप्शन, तो अदर का ऑप्शन मैं यहाँ पे चूज करूंगा।
फिलहाल मेरा ओरिजिनल कंटेंट है तो मैं ओरिजिनल कंटेंट वाला ऑप्शन चूज करता हूं। उसके बाद यहाँ एडिशनल डिटेल्स आपको लिखनी होगी। उसके बाद नीचे हमें यहाँ पे टिक करना होगा, नीचे हमें सबमिट का ऑप्शन मिल रहा है तो सबमिट पे हमें क्लिक करना है। इस तरह से आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। आई होप जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया आपको अच्छे से समझ आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन रहा होगा तो कमेंट्स में आप पूछ सकते।